दोस्तो क्या आपको पता है बारत का सबसे पहला सोदेशी एरक्राफ्ट तेजस नहीं था बलकि वोतान HF-24 मारूद और क्यों इस जेट के नाम से 1971 में पाकिस्तान थराता था दोस्तो 1971 इंडो पाकिस्तान वार में अपना लोहा मनवाने वाले जेट आकर क्यों फेल हो गया जानते हैं इस वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर देना HF 24 मारूत या HAL HF 24 मारूत बारत का पहला सुदेशी फाइटिंग जेट था जिसका 1960 में HAL द्वारा पहला मॉडल तेयर किया गया था लेकिन इसकी डिजाइन एक जर्मन इंजिनियर कड्र टैंक ने दी थी इसके अंदर ट्विन इंजन थे और ये एक सिंगल सीटर जेट था इसकी टॉप स्पीट 1112 किलो मीटर पर आवर थी और रेंज 800 किलो मीटर थी 1971 में पाकिस्तान को अपना लोहा मनवाने वाले इस जेट के फेल होने का एक कारण ये भी है कि इसे एक सूपर सॉनिक जेट के तोर पर डिजाइन किया गया था लेकिन लेक ओफ बजट और अच्छे इंजन्स ना होने की वज़े से इसकी स्पीट सिर्फ 1112 किलो मीटर पर आवर ही रह गई लेकिन फिर भी इसने 1971 में बेटल अफ लोंगे वाला में पाकिस्तान को दूल चटा दी जिसमें इसने 18 से भी ज़्यादा पाकिस्तानी टेंक मार गिराए दोस्तो एचेफ 24 मारूत में एचेफ का मतलब हिंदुस्तानी फाइटर और मारूत का मतलब स्पिरिट आफ टेमपेस्ट है जिसका हिंदी में मतलब होगा तूफानी आत्मा इसका फर्स्ट बेस्ट 1967 में इंडियन एइर फोर्ट को डिलीवर किया गया था और आपको जानकर हिरानी होगी कि मारूत से इंस्पार्ड होकर फ्रांस ने फ्रेंच मायरे एइरक्राफ्ट बनाया था जो की कावी सक्सेस्फुल रहा 1990 में मारूत को इंडियन एरफोर्स की सर्विस से रिटार्ड कर दिया गया हालांकि मारूत एरप्राफ्ट को एक एडवान सक्तिसाली इंजन कभी नहीं मिल सका इसके मॉडल्स आपको H.A.L. म्यूजियम बैंगलॉर, इंडियन एरफोर्स म्यूजियम पालान, जर्मनी वार म्यूजियम में आपको अभी भी मिल जाएंगे मारूत बले ही खुद सूपर्फॉनिक जेट ना बन सका लेकिन इसकी इंस्पिरेशन जे एटीजस जैसे जेट बारत खुद बना पाया आज बले ही हम इंडोस्तान के ऐसे अनौके इत्यास को बूल गये हो लेकिन कुछ भी कहोत मारूत हमारे देश की सान था दोस्तों दुनिया का सबसे पहला फायटिंग जेट प्लेन की अनौकी स्टोरी और इस्ट्री के लिए आई बटन पर क्लिक करके आप हमारी वीडियो देख सकते हैं और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले क्योंकि आज हमी अपना गौरफ साल इत्यास नहीं पड़ रहे हैं इसलिए मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ कम समय में इंडिया इस्ट्री के फुल ने चोड़ मैं आपसे मिलोंगा अगली वीडियो में जब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल के दूसरी वीडियो जाकर देख सकते हैं दन्यवाद